अशरफ वानी मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ। अशरफ, दो महत्वपूर्ण बातें प्रधानमंत्री की यहाँ पर कि कैसे योगा को कश्मीर के लिए रोजगार का जरिया बनाया जाए और पर्यटन के लिए आकर्षण का केंद्र बनाया जाए। इसके साथ ही आपसे अपडेट भी चाहेंगे, क्या प्रधानमंत्री की यहाँ से रवानगी हो चुकी है? और अब से कुछ ही देर पहले हमने कुछ तस्वीरें देखी थी जिसमें प्रधानमंत्री कुछ लोगों के साथ मौजूद थे, बातचीत करते हुए दिखाई दे रहे थे, क्या बात हुई होगी?
बिल्कुल, सबसे पहले मैं अपडेट दे दूंगा आपका प्रधानमंत्री का लेकर। मेरे पीछे जो ये सड़क है जहां पर मैं खड़ा हूं और यहीं से प्रधानमंत्री के काफिले को निकलना है। कुछ और व्यवस्थाएं उनकी होंगी दिल्ली में, जिसके चलते वो फिलहाल श्रीनगर से कुछ ही देर में निकल रहे हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात जो योगा की आप कर रहे थे कि जो प्रधानमंत्री ने जिक्र किया अपने भाषण में, सबसे राहत की बात यह है कि अब तो मौसम साफ हो गया, बूंदाबांदी हो रही है, लेकिन सूरज भी निकल आया है। उससे कहीं ना कहीं इस कार्यक्रम को सफलता मानी जाएगी, क्योंकि प्रधानमंत्री को मौका मिला उन सभी आ, आ, जो आ, यहाँ पर युवा छात्र आए थे इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में भाग लेने के लिए, उनके बीच गए प्रधानमंत्री, वहाँ पर उनसे बातचीत की। वो कहीं ना कहीं उन पार्टिसिपेंट्स के लिए काफ़ी जो है सुकून देने वाला पल था, क्योंकि पिछले तीन दिन से, जैसे आपने भी सुबह से लगातार कहा कि इस तरह से वही तैयारी, वो भव्य तैयारी है वो चल रही थी इस कार्यक्रम की। और अंत भला तो सब भला, तो कुछ ऐसा ही हुआ। भले ही प्रधानमंत्री को, जैसे उन्होंने कहा कि तीन जगहों पर इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन करना पड़ा, एक ही परिसर में, कुछ एस के आई सी सी के बाहर खुले मैदान में डल झील के किनारे पर खड़े थे प्रधानमंत्री, स्वयं एक छोटे से हाल में थे कुछ लोगों के साथ, और कुछ बाकी लोग जो थे वो आसपास थे। बहरहाल जो मैसेज देना चाहता था सरकार और प्रधानमंत्री कश्मीर से इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर, वो कहीं ना कहीं अब सफल नजर आ रही है।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल, संदेश साफ है, संदेश स्पष्ट है कि श्रीनगर में इसका आयोजन किया गया है और यहाँ के लोगों को रोजगार के माध्यम से इससे लाभ हो और पर्यटन को इससे लाभ हो, यही प्रमुख तौर पर यहाँ पर दसवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने का उद्देश्य है। लेकिन उद्देश्य एक और भी कि सिर्फ श्रीनगर नहीं बल्कि देश के अलग अलग हिस्सों में भी वहाँ के सी एम इसका प्रतिनिधित्व करें। कई ऐसे मंत्री थे जो उन्होंने मोदी सरकार की कैबिनेट का प्रतिनिधित्व किया है और पिछले कई वर्षों से किया है। इस साल भी वही परंपरा, वही रीति रिवाज निभाते हुए ये तमाम मंत्री दिखाई दिए, चाहे वो किरण रिजिजू हो, चाहे जयशंकर हो, एस जयशंकर, जे पी नड्डा ने भी हमने देखा कि सुबह किस तरीके से योग के महत्व को बताया। राजनाथ सिंह ने भी आज के एक कार्यक्रम में शिरकत की और हमने पहले भी कई दस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर देखा है, देहरादून वेन्यू था, इसके अलावा मैसूर और लखनऊ में भी योग दिवस का आयोजन किया गया। दो ऐसे मौके दो हज़ार बीस और इक्कीस के जब वर्चुअल तरीके से योग दिवस मनाया गया, लेकिन ये अपनी परंपरा से डिगा नहीं, हटा नहीं, योग दिवस मनाया जाता रहा। प्रधानमंत्री ने कहा कि ये वैश्विक ऊर्जा का स्रोत बन सकता है, कैसे ध्यान केंद्रित कर सकता है, कैसे आपके मन को सशक्त बना सकता है, और यही बात अलग अलग तरीके से उनके तमाम मंत्रीगण ने भी कही। जे पी नड्डा क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए।
मैं आज के दिन आप सब लोगों से यह आह्वान करूंगा कि अपने दैनंदिन जीवन में योग के अभ्यास को अपना जीवन का भाग बनाएं और दैनंदिन जीवन में इसको जोड़ें ताकि आप स्वस्थ रहें और जिसे हम प्रिवेंटिव और प्रमोटिव हेल्थ केयर कहते हैं, यानी स्वास्थ्य की सुरक्षा करना, रक्षा करना और सुरक्षित रहते हुए स्वास्थ्य को आगे बढ़ाना, स्वस्थ रहना, इसको हमको योग के जीवन शैली से समझ में आता है। और ये योग हमारे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक तीनों का योग है, जोड़ है। और इसलिए हमारा जहाँ शरीर भी उत्तम रहता है, वहीं शरीर के साथ साथ हमारी आंतरिक शक्ति भी जागृत होती है।
तो केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू भी बढ़ चढ़कर योग दिवस के मौके पर हिस्सा लेते हुए दिखाई दिए और अलग अलग मौकों पर हमने देखा है कि कैसे किरेन रिजिजू काफी ज्यादा फिट हैं और वो एक्सरसाइज अलग अलग तरीके की तो करते ही हैं, लेकिन योग पर कैसे उनका ध्यान केंद्रित रहता है। और अगर आज मौका खास था तो जाहिर तौर पर केंद्रीय मंत्री ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी कि वो अपने तरीके से इस योग दिवस को मना सके। सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं किरेन रिजिजू।
केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के मौजूद हैं। आज सर अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है, किस तरीके का मैसेज देना चाहेंगे?
मैसेज तो मेरा तरफ से क्या देना है, मैं तो योगी तो नहीं हूँ, लेकिन मैं भी फॉलोअर हूँ, मैं भी योग करता हूँ। इंस्ट्रक्टर लोग हमको बताते हैं कि आ, किस तरीके से योग करना चाहिए। तो मैं हमेशा नियमित रूप से जहाँ भी मैं मौका मिलता हूँ योग करता हूँ, और साथ साथ में योगा का जो प्रोटोकॉल है उसको हम लोग मानते हैं। दुनिया में जितना भी लोग योग करते हैं उनका जो स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल वो एक भारतीय योगी से ही वो सीखते हैं, क्योंकि ऑथेंटिक योगा एक भारतीय ही दे सकता है, ये दुनिया मानना। वैसे कि आप देखा जाएगा तो कई सारे विदेशी लोग भी अब योग इंस्ट्रक्टर बन गए हैं, किताबें निकल गई हैं, वीडियोस उसका प्रोटोकॉल्स अलग अलग निकल गए हैं, लेकिन शुद्ध रूप से जो भारत सरकार आयुष मंत्रालय के माध्यम से जो प्रोटोकॉल निकला है, कितना स्टेप्स और कितना समय करना चाहिए, वो सब करे तो ज्यादा फायदा है। वैसे तो <clears throat> कोई रूल्स ऐसा नहीं है कि इतना मिनट इतना करना है, लेकिन जो प्रोटोकॉल तैयार किया गया आयुष मंत्रालय की ओर से, हमारे जो मोरारजी भाई देसाई का जो इंस्टीट्यूट है योग, उसका जो वहाँ स्टैंडर्ड एक तो सेट किया है, उसको लगभग विश्व भर में मानते हैं।
इस बार की थीम जो विशेष तरीके की रही, स्वयं योगा करें और पूरे समाज को योग सिखाएं।
वो तो है ही, तो समाज के लिए तो है, पर समाज ने आगे बढ़ चढ़ करके योग कर रहे हैं। तो इसलिए मैंने पहले भी कहा था कि विश्व रिकॉर्ड बनाते जा रहे हैं हर साल।
प्रधानमंत्री डल लेक पर योग कर रहे हैं, एक अलग तरीके का मैसेज, चाहे वो कश्मीर हो या फिर सीमा के उस पार।
ये सीमा का सवाल नहीं ना, ये योग जो यूनिवर्सल है, इसको कोई पॉलिटिकल उससे दिखा नहीं जाना चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री ने ही लीड करके इसको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने का अवसर दिया है। तो जहां भी प्रधानमंत्री जी योग का एक आयोजन करता है तो वो एक आकर्षण का केंद्र तो बनता ही है।
शुक्रिया सर।
तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर हमारे जवानों ने भी इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और खास तौर पर जो बॉर्डर्स पर जवान तैनात हैं वो सुबह से ही योग करते हुए दिखाई दिए। वो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर सेना के जवान जो हमारे देश को सशक्त बनाते हैं, मजबूत बनाते हैं, सुरक्षित बनाते हैं, वो कैसे दसवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर आज सुबह से ही अपनी ड्यूटी पर तो तैनात थे ही, लेकिन योग भी कर रहे थे। ये बेहद अद्भुत तस्वीरें आप इन तमाम सैनिकों की देख सकते हैं जो बॉर्डर्स पर तैनात हैं, जिन्होंने अलग अलग विषम परिस्थितियों में भी हमेशा से ही योग दिवस पर हिस्सा लिया है। चाहे बर्फबारी हो रही हो, चाहे भीषण गर्मी हो, चाहे पानी बरस रहा हो, बरसात का मौसम हो, उसके बावजूद उन्होंने योग किया है। और यही संदेश, यही मैसेज ये तमाम जवान हमें देते आए हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए, योग करना है और योग को अपने जीवन शैली में यानी कि रोज की क्रिया में शामिल करना है। ये तमाम तस्वीरें इसी बात की गवाही दे रही हैं कि कैसे हमारे सेना के जवान तन मन धन से इस देश के लिए समर्पित हैं और खास तौर पर योग दिवस के मौके पर भी वो कुछ ऐसा ही करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
आप देखिए मंच पर बाबा रामदेव इस वक्त योग कर रहे हैं और उनके ही नेतृत्व में यहाँ पर आप देखिए सैकड़ों लोग यहाँ योग करते हुए नजर आ रहे हैं और हर वर्ग, क्या बच्चे, क्या महिलाएं, क्या बुजुर्ग आज इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि यहाँ से कई जगहों पर जो चित्र आप तस्वीरें दिखा रही हैं अलग हो सकती हैं, यानी वहाँ खास इंतजाम आज के दिन के लिए किया गया है योग दिवस मनाने के लिए। लेकिन यहाँ जिस जगह मैं मौजूद हूँ, यहाँ तकरीबन हर रोज ऐसी ही तस्वीरें होती हैं। इतनी ही संख्या में लोग सुबह उठकर योग कर रहे होते हैं। यहाँ आप मानिए दिन की शुरुआत सुबह चार बजे से ही हो जाती है। चार बजे आप उठिए, उसके बाद नित्य क्रिया के बाद यहाँ साढ़े चार पौने पांच बजे से ही लोगों के बैठने का सिलसिला शुरू हो जाता है और पांच बजे से योग की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो जाती है और ये दो से ढाई घंटे की प्रक्रिया रोज चलती है। और इसी तरह योग आप नियमित
अर्पिता, आपके सामने छोटे छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, मैं चाहूंगी जरा उनकी तस्वीरें दिखाइए। हर जाति, हर वर्ग, हर धर्म के बच्चे किस तरह से आज के दिन, मैं चाहूंगी वो तस्वीरें ठीक आपके सामने हैं। अर्पिता।
बिल्कुल, छोटे छोटे बच्चे आप देखिए यहाँ पर चित्र आपको अगर हम दिखाएं तो यहाँ छोटे छोटे बच्चे ही अपने आप में काफी हैं। उधर आप देखिए जरा हिमांशु मलखम दिखाइए, वो भी छोटे छोटे बच्चे। अभी अब से थोड़ी देर पहले मैंने देखा पांच साल का बच्चा मलखम करता हुआ नजर आ रहा था। यहाँ पर भी हिमांशु जरा दिखाइए कैसे छोटे छोटे बच्चे कुश्ती करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ ये छोटी बच्चियां जो है अभी अब से थोड़ी देर पहले ही रोप पे यहाँ आसन करती हुई नजर आ रही हैं। ये सारी चीजें आसान नहीं है। इसके साथ ही साथ आप यहाँ देखिए छोटे छोटे लोग हैं, छोटे छोटे बच्चे, और यहाँ ये बहुत छोटी सी बच्ची है, मुझे लगता है शायद ही ये सबसे छोटी बच्ची होगी। कितने साल की है मैम ये?
ये दो साल दो महीने।
दो साल दो महीने। कुछ आया अभी इसको योग?
हाँ हाँ।
क्या कर लेती है?
गंगा स्ट्रेचिंग खोलो, स्ट्रेचिंग खोल के दिखाओ।
क्या बात है,
नमस्ते करो, जॉइन your hand, सामने देखो।
वाह। आपका एक और बच्चा है जो अभी वो मलखम कर रहा है, पांच साल का। पांच साल में उसने इतना बढ़िया सीख लिया।
उसके पिताजी दरअसल मलखम प्रशिक्षक हैं।
हाँ, तब तो बच्चा बनता ही है,
तो मतलब ये समझिए आप, पेट से ही ये गुण देख है।
सीख के आया है। आप यहाँ कब से हैं?
मैं यहाँ बेसिकली तीन चार साल से हूँ यहाँ पे, और उससे पहले पंद्रह बीस साल से जुड़ी हुई।
तो अच्छा, ये जो प्रक्रिया है, मतलब रोज आना, बच्चों तक को, इतने छोटे छोटे बच्चों को योग के प्रति जागरूक करना, ये आपके मन में कैसे आया?
ये मेरे मन में जैसे शुरू स्टार्टिंग से ही पेरेंट्स वगैरह हमारे बोलते थे योग अभ्यास करो, ठीक है, योग की तरफ, क्योंकि इससे ना एक तो बीमारियां तो दूर होंगी ही होंगी।
अब एक योग की आदत डाल लो, सारी बुरी आदतें छूट जाएंगी और जिंदगी में एक बहुत बड़ा सकारात्मक, वैज्ञानिक, गुणात्मक परिवर्तन आएगा और इससे हम सबका जीवन ही दिव्य बन जाएगा।
प्रधानमंत्री आज कश्मीर में है, योग दिवस मनाया जा रहा है, उस पर क्या कहेंगे?
योग का अर्थ ही जोड़ना, कश्मीर से कन्याकुमारी तक और नॉर्थ से लेकर के मुंबई तक, अटक से लेकर कटक तक पूरा देश जुड़े और जुड़ रहा है। राष्ट्र में एकता, अखंडता, संप्रभुता बनी रहे, एकता, अखंडता, स्वाधीनता रहे, मेरे देश में चरित्र की महानता रहे, इसलिए योग करे, संदेश है कश्मीर से आ, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी का।